Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? हम सब भी बहुत बढ़िया हैं। तो जी दिन है वीरवार का और सुबह सुबह का टाइम है, 5 बज रहे हैं। मैं उठ गई हूँ और फ्रेश होके आ गई हूँ किचन में। तो जी वही है, जब से स्कूल स्टार्ट हुए हैं ना, फिर से वही वाला जो है रूटीन स्टार्ट हो गया है 5 बजे वाला। 15 दिन तक थोड़ा सा आराम मिल गया था, है ना। जैसे कि एक हफ़्ता तो मायके में निकल गया था मज़े से, तब तो साढ़े सात आठ बजे तक सोई थी। और जैसे ही घर पे आई तो छुट्टियाँ थी बच्चों की, तो छः सवा छः बजे तक मैं उठ जा रही थी। लेकिन अब स्कूल स्टार्ट हो गए हैं तो वही 5 बजे स्टार्टिंग हो गई है, क्योंकि सात सवा सात बजे जो है हनी की वैन आ जाती है। और 7 बजे तक ना मोस्टली मैं जो है अपना नाश्ता भी तैयार कर ही लेती हूँ। तो किचन में जब मैं जाती हूँ तो मैं सोचती हूँ कि एक साथ ही सारा नाश्ता बन जाए तो अच्छा ही है। तो बस यहाँ पर जिस तरह से मैंने लास्ट व्लॉग में बताया था कि हमारे यहाँ जो है, अ, कुछ इंसिडेंट हुआ है, तो हम लोग जो छौंका वौंका वाला जो खाना होता है ना वो नहीं खा रहे हैं। तो यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ सीताफल की सब्ज़ी। तो सीताफल को ना मैंने एक सीटी लगा ली है, क्योंकि, अ, काफ़ी टाइम लगता है इसको पकने में, फिर पक ही नहीं पाता है ना। तो आटा भी गूंद के रख दिया है और सीताफल काट के उसमें मैंने एक सीटी लगा ली है। और साथ में हनी को मैं उठाने के लिए चली गई हूँ छः बजे। छः बजे, हाँ छः बजने में 5 मिनट होते हैं तब मैं हनी को उठाने जाती हूँ, क्योंकि नहाना होता है ना, तो नहाने में थोड़ा सा टाइम भी लगा देता है वो। तो बस वहाँ पे मैंने सब्जी जो है खाली ऐसे ही, अ, बिना छौंके मतलब <laughs> वही नमक मिर्च डाल के, थोड़ा सा धनिया डाल के, हल्दी तो डालनी नहीं है, है ना। तो वो करके मैंने वहाँ पे पकने रख दिया और साथ में बनाने लग गई हूँ मैं रोटी। तो जो ये वाला टाइम होता है ना उस, तो ये जो खाने <laughs> मतलब खाना बिल्कुल उबला हुआ है तो आ, कोई भी जो है ना शौक से नहीं खा रहा है, जितना खाना खाता है उतना कोई खा ही नहीं पा रहा है खाना। और साथ में वैसे तो चटनी बना सकती हूँ मैं, लेकिन चटनी भी हम लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। कई लोग होते हैं जो ऐसे टाइम में चटनी के साथ ही मोस्टली खाना खा लेते हैं, लेकिन हम लोगों को ना चटनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, बच्चों को तो बिल्कुल पसंद नहीं आती है। और इनको मतलब हस्बैंड जी को और मुझे भी कुछ ज़्यादा चटनी पसंद नहीं है। तो बस यहाँ पे मैं रोटियाँ बना रही हूँ और हनी जो है रेडी होके आ गया है, मतलब नहाने नहा के आ गया है और रेडी होने लग गया है। और ठंड इतनी ज़्यादा हो रही है ना, तो वही होता है ना, बच्चे होते हैं पहले तो उठने में आलस करते हैं, फिर नहाने में आलस करते हैं। तो थोड़ा सा ना मैं इसे थोड़ी सी धमकी दे देती हूँ, डांट देती हूँ, तब जाके फिर ये उठता भी है और फिर नहाने भी जाता है। वैसे तो बच्चों को अच्छी आदत डाल रखी है मैंने कि, अ, नहा के ही जाते हैं बच्चे हमेशा जो स्कूल जाते हैं, चाहे मीहू हो चाहे हनी हो, ये लोग नहा के ही स्कूल जाते हैं। और अभी से नहीं, अ, 3 साल का था जब ये स्कूल जाना जब से स्टार्ट किया है तब से ये नहा के ही जाता है। तो सर्दी हो गर्मी हो बरसात हो बच्चे नहा के स्कूल जाते हैं ना। तो बस यहाँ पे सब्जी जो है वो बन गई है और सबसे पहले मैं हनी के लिए लंच रख दूँगी यहाँ पर।
और वही है, देखो सवेरे उठते हैं ना तो हम लोगों का काम इतना ज़्यादा हो जाता है, इतना ज़्यादा हो जाता है कि कोई लिमिट नहीं है। तो वो पूरी एक अगर वीडियो अगर बनाई जाए ना लेडीज़ के काम पे तो मुझे तो लगता है बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और होता यही है ना, सुबह जो होता है जब आँख खुलती है ना तो काफ़ी टेंशन में उठती है। मेरे साथ तो भाई ऐसे ही होता है, आप भी बताना, क्योंकि ना मैं <laughs> पाँच सवा पाँच बजने वाले होते हैं ना, जैसे 5 बजे का अलार्म लगाती हूँ तो वो जब होने वाले होते हैं ना उससे पहले ही 5-10 मिनट पहले टेंशन के मारे ना मेरी नींद खुल जाती है कि हाय 5 तो नहीं बजने वाले, ऐसा तो नहीं कि अलार्म मैं बंद करके सो गई हूँ। क्योंकि ना एक दो बार ऐसा हुआ है गलती से कि मैंने अलार्म बंद किया और मैं फिर सो गई हूँ। तो इसीलिए ना मैं रिपीट अलार्म लगाती हूँ हमेशा ना, 2 या 3 अलार्म लगाती हूँ कि 1 बजने के बाद दोबारा बज जाए। तो जी बस यहाँ पे ना नाश्ता वगैरह सब बन गया है और मैंने हनी के बैग में भी नाश्ता रख दिया, मतलब लंच रख दिया है और वो नाश्ता कर रहा है और मैं साथ में चाय रस ले रही हूँ। तो बच्चों को बिना कुछ नाश्ता कराए तो मैं नहीं भेजती हूँ। पहले क्या था कि बच्चे होते हैं ना, जैसे पहले तो चाय बिस्किट वगैरह या दूध बिस्किट ले लेते हैं, लेकिन फिर अब जैसे हनी थोड़ा बड़ा हो गया तो उसको मैं पराठा देती हूँ, ये पराठा खा के जाता है। और बस यहाँ पर आ गई है वैन हनी की और चल दिया है हनी। और मौसम देखिए कैसा बंद हो रखा है बिल्कुल। ये 7:10 की बात है, 7:10 हो रहे हैं या 7:15, हाँ ऐसे ही हो रहा है। और देखिए कितनी ठंड हो रही है ना, देखो कोई भी नज़र नहीं आ रहा बाहर <laughs> बस मैं ही दिख रही हूँ यहाँ पे। तो चलो फिर अंदर चलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। तो बस यहाँ पे मीहू भी आ गई है और इसको मैंने नहला दिया है। नहला के फिर अच्छे से मैं इसकी ऑयल से मालिश कर देती हूँ, क्योंकि बच्चे ना कांपते हैं आजकल ठंड में ना <laughs> नहाते हैं जब तो, तो दांत ना कड़कड़ कड़कड़ कर रहे थे इसके, तो बहुत अच्छे से मैं इसको आ, मालिश कर देती हूँ ऑयल की और इसको स्कूल के लिए तैयार कर दूँगी अब मैं। तो बच्चे तो नहाने में देखो ठंड ठंड हो रही है ना, ठंड में तो बच्चे नखरे करते ही हैं नहाने में, लेकिन वही है नहाना भी ज़रूरी है क्योंकि तब तक शरीर जो है ना वो खुलता नहीं है। नहा के थोड़ी फ्रेशनेस आती है और थोड़ी ताज़गी भी लगती है। तो बस यहाँ पे मैंने इसको तैयार कर दिया है, ये रेडी हो गई है स्कूल के लिए। और ना स्कूल का इसका एक अलग है ट्रैक सूट, लेकिन ना मुझे नहीं लगता कि वो ज़्यादा ठंड रोक पाएगा, इसीलिए जो ये घर का जैकेट है ना वो मैं इसको पहना के भेज देती हूँ। तो मैम भी कुछ नहीं बोलती हैं क्योंकि उनको भी पता है कि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं आजकल, तो इसलिए मैं ये जैकेट पहना देती हूँ। बस आ गई हूँ अब किचन में और बर्तन तो मैं धो चुकी थी, जैसे ही हनी गया था तो मैंने इनको उठा दिया था और सीधे मैं आ गई थी किचन में। मैंने सारे बर्तन धो दिए हैं। उसके बाद मीहू को तैयार करके नहला के आ गई हूँ वापस किचन में और अब मैं मीहू को नाश्ता दूँगी। तो मीहू तो पराठे वगैरह भी पसंद नहीं करती है, ये चोकोस खाना पसंद करती है, तो इसको मैं चोकोस दे दूँगी और साथ में जो है ना टिफ़िन भी पैक कर दूँगी इन दोनों का।
तो जी बस यहाँ पे जो लंच है वो भी सिंपल सा ही है, बताया था मैंने, सीताफल की सब्ज़ी जो बनाई है और साथ में बनाई है रोटी और साथ में थोड़ा सा जो नमकीन वगैरह है कुछ दे देती हूँ मैं यहाँ पे, जैसे मुरमुरे डाइट हो गया या फिर कुछ भी जो हल्की फुल्की खाने की चीज़ें होती है ना चार बजे के टाइम पे जब कुछ खाने का मन करे तब के लिए फिर मैं यहाँ पर लाई हुई हूँ डाइट, वो रख दी है मैंने। और साथ में मूली काट दूँगी। तो मूली आजकल बहुत अच्छी आ रही है विंटर्स में, तो अच्छी लगती है। उसमें क्या करती हूँ मैं, नमक डाल काला नमक डालती हूँ, चाट मसाला डालती हूँ कट करके और दो हरी मिर्च डाल दूँगी, जिससे कि अच्छा लगता है खाने में, है ना। मूली से तो मज़ा ही आ जाता है सर्दियों में खाना खाने में, और ऊपर से अगर ऐसा खाना हो और ये चीज़ें साथ में मिल जाए तो और अच्छा लगता है। तो वही है, बस सुबह पाँच बजे से उठ के जो है ना कंटिन्यू कंटिन्यू काम में लगे रहो लगे रहो लगे रहो। और मुझे जहाँ तक लगता है ना कि ये जो काम है ना एक लेडी ही कर सकती है इतने टाइम तक, मुझे लगता नहीं किसी जेंट्स की बस का है इतना करना, क्योंकि एक एक चीज़ छोटी से छोटी चीज़ के ऊपर ध्यान देना पड़ता है लेडी को, है ना, ऐसा होता है। तो इनका खा इनका जो है लंच है वो भी मैंने पैक कर दिया है। अब यहाँ पे मीहू का लंच पैक कर दिया है, क्योंकि ऐसी ना सीताफल की सब्ज़ी ये खा नहीं पाएगी, इसलिए मैंने पराठा और केचप रख दिया है और साथ में रख दिया है इनके ऑफिस के लिए गर्म पानी। और मीहू को भी मिक्स पानी देती हूँ मैं, क्योंकि सुबह नहा के जाती है और ठंडा बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो मिक्स पानी रखती हूँ मैं इसके लिए। तो बस यहाँ पर जो मीहू है ना, बस प्यार का भंडार है इसके पास मेरे लिए, बस ये चिपकी ही रहती है मुझसे, हमेशा चिपकी ही रहती है ये मुझसे। तो कुछ राशन भी आया हुआ है, मुझे राशन भी लगाना है। तो कल गई थी मैं बाज़ार, तो वहाँ से लेके आई थी सब्जियाँ। तो यहाँ पर जो है गोभी को मैं कट कर लूँगी, क्योंकि फ्रिज बहुत छोटू सा है मेरा, तो उसके लिए मुझे जो है ना एडजस्ट करना पड़ता है चीज़ों को। तो गोभी के जो डंठल है वो काट के मैंने हटा दिए हैं, जो कि फ्रिज में मेरे ज़्यादा जगह ना घिरे। और साथ में टमाटर लाई थी, तो टमाटर या जो भी सब्जियाँ होती हैं थोड़ा सा धो के रखती हूँ मैं उनको फ्रिज में, ऐसे नहीं रखती हूँ। तो यहाँ पे बस मैं टमाटर धो के रख दूँगी। और ये लोग भी नाश्ता कर लिया है इन्होंने भी, अब ये भी जाएंगे ऑफिस के लिए। और साथ में मीहू को लेके जाते हैं, क्योंकि रास्ते में पड़ता है ना, मीहू का स्कूल रास्ते में पड़ता है, वहाँ छोड़ते हैं और फिर जाते हैं। तो यही है रूटीन लेडी का, बस काम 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 काम। तो सुबह के पाँच बजते नहीं है <laughs> और काम स्टार्ट होते नहीं है। तो बस यहाँ पे ये लोग जा चुके हैं और आ गई हूँ मैं बाथरूम में। आज लगानी है मुझे मशीन, क्योंकि बहुत सारा ढेर है कपड़ों का, विंटर्स में बहुत ज़्यादा जो है अंबार खड़ा हो जाता है कपड़ों का। तो बस यहाँ पे मैंने मशीन लगा दी है, पानी भर दूँगी। और पहले ना बालकनी में थी हमारी मशीन, लेकिन सर्दियाँ हो गई हैं ना, इसलिए हमने यहाँ पे बाथरूम में रख दी है।
तो यहाँ पे अब मैं कपड़े भी धो लूँगी और इसी के साथ ही मैं अपने व्लॉग का भी एंड करूँगी। प्लीज़ जो नए लोग आ रहे हैं जुड़िएगा, ज्वाइन कीजिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि मेरा ये व्लॉग आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, like and subscribe please don't forget, bye.